और एक निवेदन आप सक्से करूंगा जिसके घर में किलेश जादा मचता हो बहुत जादा किलेश मच रहा हो बहुत जादा जगड़े होते हो बहुत जादा तो महराद संकर भगवान पर थोड़ा सा चावल एक कटोरी में गला लो थोड़ा सा चावल गला पर उसको पीस लो पीस करे, उस चावल में थोड़ा सा चंदन, थोड़ी सी हल्दी डालो, उसका उद्धन तिजार करे, बुद्वार के दिन, कोई भी बुद्वार, संकर जी के मंदर में जाकर, संकर भलवान के शिवलिंग पर, उस चावल का लेपन करे, साथ लोटा पानी, मात्रसाय, सेवन, स संकर को समर्पित करो, शिव को समर्पित करो, अपनी काम ना करकर, अपना भाव रख, जब आपिस चलो, जिस पटोरी में से भगवान संकर को आपने उप्तन लगाया था, वोही कटोरी घर लेकर आप, घर के मूल मूल इस्थान, जो भी हैं, हर हॉल में, कमरे में, उसकी एक एक बिंदी लगा दीजी, मातर तीन बुद्वार आपकर लीजी, आपके घर में कभी खिलेश नहीं हो सकता, भूमी का कितना भी दोश होगा, सिद्धू, जिस घर में रुपिया आ रहा है, जा रहा है, एक रुपे कमार है, सब रुपे खर चो रहा है, घर में पैसा नहीं अगर धन संचिता में नहीं पढ़ रहा है, धन संचिता में नहीं आ रहा है, तो महराज शिम महापुरान की खत्ता करती है, तिल्ली का लेपन, तिल्ली काले कलर की तिल को लेकर उसके साथ में थोड़ा सचावल, थोड़ा सचावल, और हमारी यहां चावल के साथ में चाव चावल की धान, जिसको जो का बाद अलग हो जाता है, जो गेहूं की हो जाती है, पर चावल की धान करते हैं उसको, इन तीनों को एक कटोरी में रख लो, तीनों को, पानी में गलाना नहीं है, बस कटोरी में रख लो, महाराज, दरवाजे के नस्दीक में, जब दरवाजे से अपन बाहर निकलते हैं तो उल्टे भागने उसको रख दिया घर से एक लोटा पानी जिसमें कच्चा दूद मिला हो वो कटोरी शनिवार के दिन रखकर रविवार को उठा कर ले जाकर कलस नीचे रखकर सीरे हाथ में कटोरी रखकर शंकरजी को समर्पित कर दो जल चड़ा दीजिए बाबा भोले नापके जो चरण पादुका है उस पादुका में वही पिल्ली वही चावल का भाग वही जओं जो आप चावल का धान बोलेंगे धान उसको लेकर दोनों भाग पर समर्पित कर दो आते समय वो दोनों भाग पर चड़ी हुई तीनों चीज़े उठा दुकान में वैपार में वर्साई वाली जगा पर उसको रख दीजिए कभी जिंदगी में संपता कम नहीं होगी हुआ संपता बढ़े पीम रविवारा को करने हैं सुक्र की प्रापती के लिए ये भूमी के दो सुपों मिटाने के लिए आपको कठा में पहले भी कहाता बा मेरे महादेव ने बनाए मेरे शंकर में निर्मित कि एक एक पल एक घड़ी एक च्छण शिल बनाता चार महिने चतुर मास के भगवान विश्णू देव सोनी एका धसी पर जब सोने जाते हैं तो भगवान शंकर को बुला करते हैं ये चार महिने जितना स्थान, फुन्य, स बिष्पोड़иях लिए द्म लिज भीक्ते सें लिए मल्क रेव चो चाहे इसके ब करो पुर्व किर्ण करो चाहे गव माता कोदोर चाहे बेहन बेटी कोदो चाहे किसी भिक्चूप को कुछ दो उस समय तुमारे चेहरे पर सल नहीं होना चाहिए उस समय तुमारे चेहरे पर तुमारी नेनों में अश्रू नहीं होना चाहिए उस समय तुमारे चेहरे पर प्रसनता होना चाहिए घर पर बेहन बेटी आ जाए और बहन बेटी राखी बांद ने आई, बहन बेटी तीस देवार पर आई, और तुमने एक साड़ी दी, या 500 रूपे दीए, या 1000 रूपे दीए, या 2000 रूपे दीए, और भावी का मुँ भगोने जैसा हो गया, चेहरा उत्रा हुआ, भाई राखी बनदवाने बैठा तो पह पहले पाटे पर बेठने से पहले आसन पर बेठने से पहले सोफे पर बेठने से पहले जब भाई राखी बंदवाने बेठता है तो पहले अंदर जाकर अपनी धर्म पत्नी से कुछता कितने दिना है क्यों भहिया कमा तू रहा है लातू रहा है तो फिर धर्म पत्नी से क्यों हो जाता है आज मेरा मन कर रहा है तुम्हें बोलना चाहिए तुम्हें बताना चाहिए और अगर पत्मी को कहे, पती, कि तुम दो हजार रुपे दे रहे हो, तो धर्म पत्मी का फर्ज है, धर्म पत्मी का फर्ज है क्योंकि तुम भी किसी की बेहन हो, तुम भी किसी की बेटी हो, तुम्हारा फर्ज है कि तुम अपने पती को कहो, सुनो एक किस्सो देओ, मना नही पांसो रुपए लग से चूड़ी के देदो, पांसो रुपए लग से बेहन बेटी आई है, तो गारी का किराया देदो, ये जब धर्म पतनी अपने पती को कहेगी, पती के चेहरे पर प्रसंदता होगी, मुझे उम्मीद है, आज आप अपनी ननंत को दे रहे हो, तो आप ज आपका भाव, आपका आनन्द, आप किसी के लिए अगर समर्पित हो रहे हो, आप किसी के लिए समर्पन कर रहे हो, आप किसी के लिए अग्रेने हो रहे हो, तो वहाँ से उनता का अग्रेने का भाव तुमको भी प्राप्त होगा, रच्छा बंदन पर भाई राखी बंद्वाने बेट रहा है तो धरम पतनी से पूछ रहा है कितने रुपे देना है प्राण छूटने के बाद भगवान विश्णू लच्छमी से पूछे बता इसको नरत बेजू किस वर अरे बोलो तो रहे भाई बगवान विश्णू अगर अपनी पतनी से राई ले तो भोले नाथ देने से पहले पारवती से राई ले तो इंद्र कारे समालने से पहले इंद्राणी से राई ले तो ब्रह्मा ब्रमानी से राई ले तो नहीं नहीं अगर यमराज अपनी धर्म पतनी अपनी दर्मपत दक्षिन से पूछे ए दक्षिना तू बता कि ये जो मरा है इसको मैं स्वर्ग भेजू की नर्ग तो सबसे ज़्यादा अगर दक्षिना देवी बोलेगी तो एक ही बात बोलेगी यमराज की पत्नी एक काम करिये इसको नर्ग भेज़ दो क्यों क्यों कि ये कभी दक्षिन मुख करकर कोई कामी नहीं करा बोलो दक्षिन मुख करकर कोई कारे करता दक्षिन मुख करकर कोई पूजन करता दक्षिन मुख करकर कोई स्मान करता दक्षिन मुख करकर कोई सेबा करता है अपनी पत्रीनी से नहीं पूश्ता भगवान विश्णों लच्छमी से नहीं पूशते किसको क्या देना है इंदरंजर Caitlin से नहीं पूशते कि क्या देना है तब उनकी विचार धारना केवल भहिय देखा जाता और आज का जमाना अधिए जैसे आई राक्की पानने चलो बैठो पाठे पे अंदर अभी आया अंदर गया इते देना इस साड़ी रखी है मैंने निकाल दी आ दर्म बतनी केती है, साडी निकाल दी मैंने, यह साडी दे देना, और सुनो, साडी के पास 500 पर देना, बहुत है, साडी भी तु दे रहे हैं, और ये तुने जो अपनी नमन के साथ करा, अब तु अपने माई के जाओ, और तेरी भावी, तेरे साथ करे, तो तुझे कैसा लग देने से कभी नहीं घटा मार, बढ़ेगा, घटेगा नहीं, बेहन बेटी को देने से कभी घटा नहीं है, तुमने जो दिया, उसका चार गुना, अगले साल तक तुम्हें प्राप्त हो जाएगा, गवमाता को एक रोटी दी है, गवमाता के निमित्त से एक रुपिया भी अगले वर्ष तक यही तारीक लिग कर रखना कितना प्राप्त होता है, तीसरा, संत ब्रह्मन को देने से कभी घटा नहीं है, आपने जो दिया, उसका हजार गुनाथ आपको प्राप्त हो जाता है, हजार गुना श्री शीवाय नमस्टूर थो थो हम्हश्री शीवाय नमस्टूर करें हम।